ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणताक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विष्णुत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय गोविंदाय नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं आचार्य डॉक्टर विक्रमादित्य आपके साथ हूं और आप इस वक्त हैं Acharya Vani पर। यह हमारा चैनल है Acharya Vani. इसके माध्यम से हम बहुत सारे विषयों को आपके समक्ष रखते हैं। आज जो विषय है वो है तुला राशि वालों के लिए शनि उदय होकर करेंगे क्या। देखिए तुला राशि वालों, आपको तो शनि से घबराने की आवश्यकता ही नहीं है। शनि तो आपके परम शुभ ग्रह हैं, योग कारक हैं आपके लिए। तो तुला राशि वालों के लिए तो शनि हमेशा ही शुभ रहते हैं, शुभ कार्य करते हैं। क्यों? क्योंकि आपके केंद्र और त्रिकोण के स्वामी हैं। तो आपके लिए तो बड़ा अच्छा विषय बनने वाला है। तुला राशि वालों के लिए तो हम कहेंगे कि बुद्धि से के द्वारा, बुद्धि के द्वारा, विचार के द्वारा आप आसमान के तारे तोड़ के ला सकते हैं। इतना सुंदर विषय आपके लिए आने वाला है, इतना सुंदर। शनि तो परिवर्तित हो चुके थे बहुत दिन पहले, सत्रह जनवरी को शनि महाराज परिवर्तित हो गए थे। शनि परिवर्तित जब हो गए थे, लेकिन उन्होंने पांच दिन दस दिन अपना कार्य किया, फिर महाराज सूर्य पिताश्री आ गए वहां पर और उन्होंने शनि को बिठा दिया, भाई शांत बैठ, अभी थोड़ा अपना प्रभाव कम कर। फिर जैसे पिताजी का संक्रमण आगे चले जाएगा तो उसके बाद शनि होने जा रहे हैं अब उदय। अब दिखाएंगे अपना खेल वो। अब पांच मार्च के बाद शनि उदय हो जाएंगे और एक साल तक तो अस्त नहीं होंगे, रहेंगे यहां पर कितने साल यहां रहेंगे विशेष तौर पर वो करीब करीब ढाई साल, 2025 तक यहां रहने वाले हैं। करीब करीब 30 साल बाद आए हैं यहां पर। 30 साल बाद शनि ने इस प्रकार का योग बनाने वाला है जो आपकी बुद्धि का चमत्कार आप उपस्थित कर सकते हो ना, तब ये बनेटी घुमाने का समय आ गया है, बुद्धि का चमत्कार दिखाने का उपस्थित का समय आ गया है। लेकिन आवश्यकता है, शनि की चाल जो होती है वो दो तरफा होती है। शनि की चाल बड़ी विचित्र होती है साहब। तो तुला राशि वालों, आपको समझना भी है कि शनि क्या करने वाले हैं। शनि आपके बुद्धि स्थान पर बैठ गए हैं और बुद्धि स्थान के वो मालिक हैं, तो बुद्धि को एनहांस करने वाले हैं, संतान को एनहांस करने वाले हैं, विद्या को एनहांस करने वाले हैं। और ये सब चीजें आपके बुद्धि के द्वारा, और इस संसार में जो प्रपंच रचा गया है वो बुद्धि के कारण तो रचा गया है। बुद्धि के द्वारा ही तो आप जाल बुन सकते हैं, बुद्धि के द्वारा ही आप समस्त कार्य कर सकते हैं। लेकिन यदि नहीं लेना चाहोगे, शनि आलसी भी होता है भाई। शनि का एक स्वभाव है आलस, धीरे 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 करेंगे, हो जाएगा, कर लेंगे, हम तो सब कुछ सामर्थ्य रखते हैं। अबे दिखा भैया, दिखाने की आवश्यकता होती है सामर्थ्य को, उस बुद्धि का चमत्कार दिखाओ तो सही। अब समय आ गया है वो बुद्धि का चमत्कार दिखाने का। आपके अंदर विचार की भरमार है, आपके अंदर सब कुछ भरमार है, लेकिन आपके अंदर एक बड़ी विचित्र बात यह है, वो तराजू लेके बैठे हुए हैं आप।
पता नहीं न्याय होगा या न्याय होगा, पाप होगा या पुण्य होगा, इसमें मत फंसिएगा भाई साहब। ये जो तराजू है ना, तुला राशि वालों के साथ एक विचित्र विडंबना है। ये हर एक के साथ न्याय करने का प्रयास करते हैं, लेकिन इनके साथ ही कोई न्याय नहीं कर सकता। गांधी तुला लग्न के थे, तुला विशेष तौर पर, तो ये अनेक बड़ा बड़ा विचित्र प्रकार का योग है। आज पूरा देश गाली देता है गांधी को। अपने लिए तो उसने एक कपड़े तक उतार दी, कपड़े तक एक छोटी सी फटी हुई धोती तक पहनी, आखिरी में मिली गोली। ये ये तुला लग्न का विशेष तौर पर प्रभाव है। मैं इस गांधी को इसीलिए गांधी का नाम उच्चारित किया यहाँ पर कि उसको समझ सकते हैं कि आप अपने लिए कुछ नहीं भी करेंगे, आपने किस भी भाव से किया तो यहाँ पर आपको कोई समझने वाला है नहीं भाई। तो आपको इस बात से हटना है, आपको अपने मंत्रणा, अपने विचार पे कार्य करना है, बुद्धि से कार्य करना है, लेकिन कार्य करना है केवल विचार में नहीं, पाप पुण्य में नहीं फंसना है। कम से कम आप तो अपने साथ न्याय करो, कोई तो करेगा नहीं। तो इस बात को समझते हुए काम करें, जो आपकी लग्न का प्रभाव है वो उसको विशेष तौर पे समझ लीजिएगा। शनि महाराज आपके लिए बहुत शुभ रहने वाले हैं और शनि की दृष्टि का विशेष तौर पे आपका विशेष प्रभाव समझना पड़ेगा आपको। शनि आपके लिए बुद्धि के द्वारा रास्ता बनाने वाले, लेकिन शनि जो है आपकी बुद्धि, आपकी योजना लोग समझेंगे। सबसे पहले तो आपका जीवन साथी जो आपके साथ घर में बैठा हुआ है वो आपके भाव को समझेगा क्या? शनि की दृष्टि पड़ रही है सप्तम भाव पर, शनि की दृष्टि सप्तम भाव में पड़ती है। सप्तम भाव योग विशेष तौर पे है व्यापार का भाव, सप्तम भाव है विशेष तौर पर आपके जीवन साथी का भाव, सप्तम भाव है युद्ध का भाव। वो आप समझे तो आपके विचारों को आपको जीवन साथी भी नहीं समझेगा। और शनि होता है अपने आप में मिस्ट्री। आप अपने विचारों को खुल के रखेंगे नहीं और बस आपने मंत्रणा, आप मन से बहुत साफ सुथरा काम करने वाले हैं, तो इसलिए सबसे पहले आवश्यकता है कि विचार को समझाएं सामने वाले को। जैसे हम आपके समक्ष इस विचार को रख के समझाने को खोल के एक एक चीज को परतों के द्वारा खोल के समझाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हमारे भी व्यूअर्स हैं जो कहते हैं पंडित जी कहानी सुना रहे हैं, पंडित जी जो बोलना खट से बता दो। कई लिख देते हैं कमेंट के अंदर, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ आप ही लिखेंगे, लेकिन कई हैं ऐसे महान विभूति जो सुनते भी पूरा वीडियो है उसके बाद लिख भी देते हैं पंडित जी कहानी बहुत सुना रहे हैं। भैया समझाने का प्रयास कर रहा हूं, तुला राशि वालों समझ लो, आपके विचार ही आपके लिए सफलता के देने वाले योग बनाने वाले हैं, लेकिन आप विचारों को सामने वाले को समझाने का प्रयास करें, नहीं तो जीवन साथी ही आपके लिए डंडा लेके खड़े होने वाला है। नहीं तो फिर हम हमने तो आपके समक्ष रख दिया कि दो साल में क्या कुछ होने वाला है आपके साथ। शनि उदय होते ही खेल करने वाले हैं, आप पूरी तरह से अब नहीं अस्त होंगे, अभी तो अस्त हो गए थे, तो अब आपको इसका लाभ लेने की आवश्यकता है। व्यापार में भी विशेष तौर पर बुद्धि का, आपकी बुद्धि की योजना सही से काम करने की, लेकिन यदि बुद्धि में बुद्धि में जड़ता आई, आलस्य आया, तब फिर परेशानी उत्पन्न करने के योग दे देंगे। शनि आपके लाभ वाले स्थान को भी देख रहे हैं।
तो बुद्धि के द्वारा आप लाभ कमा सकते हैं, आलस के द्वारा लाभ को त्याग सकते हैं। तो ये देखिए, बुद्धि में यदि आलस आया, शनि का प्रभाव वहां उत्पन्न हुआ तो फिर वहां पर नुकसान करा देगा। लेकिन यदि आलस को त्याग कर बुद्धि का पूर्ण उपयोग करते हुए काम किया तो वहां लाभ दे देगा। एक बात और, बहुत रहस्य की बात अब आपके समक्ष उपस्थित करने जा रहे हैं। शनि की एक दृष्टि आपके विशेष तौर पर समझ लीजिए धन भाव पर पड़ने वाली है। धन भाव द्वितीय भाव होता है। धन भाव द्वितीय भाव है तो आप समझ लें पैसा आपके लिए खासतौर पर शनि वहां लोन बढ़ाने वाला है, लाइबिलिटी जुर्माना आपकी लाइबिलिटी बढ़ाने वाला है। तो धन तो लाएगा, लाइबिलिटी के फॉर्म में लाएगा। तो आप ये समझ लीजिए कि आप जबरदस्ती लोन मत लाइए, लोन क्यों चढ़ा रहे हैं अपने पास? यदि लोन पास नहीं हो रहा था तो अब वो पास हो जाएगा। लेकिन बुद्धिमानी क्या है, अब मैं आपको बुद्धि का सूत्र समझाऊं क्या है कि आप पार्टनर लाओ ना, आप किसी को पार्टनर बना लो। क्यों आप जबरदस्ती अपने सिर पे लोन लाना चाहते हो? शनि लोन चढ़ाने को तैयार बैठा है, इस दो साल के अंदर आपके लिए हो सकता है कोई बड़ा लोन आपके ऊपर चढ़ जाए इन दो सालों के अंदर। तो आप बुद्धि से ऐसा काम करो, बुद्धि है, बुद्धि में बैठा है शनि, तो आपके बुद्धि का तो जवाब नहीं है, लेकिन आप उपयोग पूरी तरह से कर लो तो बात है। आप वहां तर्क में फंस जाते हैं। ये ये कुंड, ये तुला है ना, तर्क वितर्क का, तर्क करें लेकिन वितर्क में ना फंसे, उसके लिए ज्ञान की आवश्यकता है। अब आपकी कुंडली में पता नहीं कौन कौन से ग्रह कहां बैठे हैं वो तो हमको पता नहीं है, लेकिन हमने आपको विचार समझा, क्योंकि जन्मपत्री में बहुत सारी विभिन्न विभिन्न बातों पर चिंतन करने की आवश्यकता होती है। राशि तो केवल एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, इसके अलावा लग्न की राशि होती है, सूर्य की राशि होती है, सूर्य कहां प्रभाव, नाम से राशि होती है, इन सबको मिश्रित कर कर जन्मपत्री का प्रेडिक्शन किया जाना चाहिए। यदि आपकी किसी भी प्रकार की तुला राशि आ रही है तो उसका प्रभाव तो हमने आपको समझा दिया, आप लेकिन किसी और सूर्य से कुछ और राशि आ रही है तो उसका प्रभाव भी तो आपके जीवन में पड़ेगा। चंद्र से आपके लग्न से कुछ और राशि आ रही है उसका प्रभाव भी तो आपके ऊपर पड़ेगा। नाम से कुछ और राशि है तो उसका प्रभाव भी तो आपके ऊपर पड़ेगा। वहां क्या क्या हो रहा है, जब हम जन्मपत्री देखते हैं तो बहुत सारे विषयों को एक साथ मिलान कर कर समझ के उसको बताने का प्रयास करते हैं। तो आपको हमने समझाया कि आपकी कुंडली में क्या कुछ होने के योग है आपके जीवन में। शनि महाराज बहुत बढ़िया स्थान में बुद्धि, बुद्धि का जंजाल समय अब खेल बुद्धि का होने वाला है आपके द्वारा। यदि उसका सदुपयोग आपने कर लिया तो बिल्कुल वारे न्यारे आप कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से। हमने पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट, अब देखिए वीडियो तो हम बहुत लंबा नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हमने आपको समझाने का प्रयास किया है। फिर भी आपके मन में कोई प्रश्न चल रहा हो तो आप हमें चिंता ना करें, व्हाट्सएप में कमेंट जाकर आप हमसे मंत्रणा कर सकते हैं, अपने समस्याओं को दे सकते हैं। हम निदान अवश्य आपकी तरफ भेजने का प्रयास करेंगे। बहुत सारे लोगों से फ़ोन पे बात तो नहीं होनी पॉसिबल नहीं होती है, इतना समय नहीं होता है, लेकिन फिर भी आप यदि अपने प्रश्न को कोई शंका है तो आप उसको समाधान के तौर पर आप हमें प्राप्त करने के लिए उस विषय पर भेज सकते हैं, अपने विचारों को हम अवश्य देंगे। उपाय क्या किया जाए, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट विषय यह है कि उपाय तुला राशि वालों के लिए उपाय कौन सा किया जाना चाहिए इस समय। देखिए सबसे पहला उपाय तो आवश्यकता है आलस्य त्याग दीजिए।
शनि प्रतीक है जिद का, जिद त्याग दीजिए। ये दो चीज त्याग दी तो आप सब चीजें अपने आप को ठीक कर, आप ही बड़े नहीं हो, ये बात समझ, थोड़ा सा सबको सहयोग लेते हुए, बुद्धि का सही सहयोग लेते हुए, विचारवान लोग जो एक्सपीरियंस लोग हैं उनका विचार, ये सबसे जरूरी है। यहां शनि महाराज इसमें थोड़ी कमी लाने का प्रयास करें, क्यों जाएं, क्यों समझें, क्यों सामने वाले से बात करूं, क्या मुझसे ज्यादा पढ़ा लिखा है वो? नहीं नहीं, आप इस इन विषयों से हटने का प्रयास करेंगे। कहीं ये बात अगर मन में आ गई ना तो सब सब कुछ आप परेशानी उत्पन्न कर दोगे। हर चीज में बहुत बुद्धिमान योग लोग बैठे हैं, उनका सहयोग लेते हुए यदि विचार का सहयोग ले लें आप, बुद्धि का सहयोग ले लें आप, तो बिल्कुल आप इस समय को दो साल को शनि आपके लिए शुभ, हमने कहा पहले ही शनि शुभ है, केवल इस बात को आप कम यदि कर लें तो बेसिकली बहुत बढ़िया तरीके से योग, शनि योगरत है, योग का अर्थ जुड़ना होता है, योग का अर्थ अकेला नहीं होता है, एक और एक ग्यारह बन सब बना सकते हैं आप। तो इस बात को समझते हुए यदि आप काम कर ले तो बहुत बढ़िया तरीके से आप लाभ ले सकते हैं। शनि के उपाय के तौर पर हमारी मति से आपके लिए सबसे अच्छा चीज ये दिखाई देता है कि आप गौ सेवा करने का प्रयास करें। गौ सेवा विशेष तौर पे आप करिए, गौ के निमित्त जो हरा चारा होता है वो अवश्य देने का प्रयास कीजिए, ये आपके लिए बहुत अच्छा उपाय रहेगा। इसके अलावा आपके लिए साथ साथ ये है कि हनुमान जी के मंदिर में जाकर विशेष तौर पर आप हनुमान जी का पाठ को किया करें, आप ये बढ़िया कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से, इससे आपको लाभ प्राप्त होगा। शनि के मंत्र का जप करें, ओम प्रांग प्रींग प्रोंग से शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का यथाउचित भाव से जप करने का प्रयास करें। सुबह शाम इसका एक एक माला जप कर लिया कीजिए, देखिएगा आप में सरलता भी आएगी और आपके विचार में भी नया उत्पन्न कुछ होगा और आपको लाभ भी प्राप्त होने के योग बनेंगे। आशा करते हैं आप इस इन सब चीज़ों का लाभ लेंगे। और यदि आपकी राशि के अनुसार से एक उपाय और कर सकते हैं, धर्म का साथ, यज्ञ का साथ लेने का प्रयास कीजिए। आपका बृहस्पति विशेष तौर पर बड़ा सुंदर योग बना रहा है इस वक्त, और जो कह रहा है कि जितना आप योगरत रहे, धर्मरत रहेंगे, यज्ञरत रहेंगे, वो बहुत बढ़िया तरीके से आपको लाभ देने के योग बनाने वाला है। और आप आने वाले समय में आपका विशेष तौर पे परिवर्तन का योग आने वाला है बहुत बढ़िया तरीके से, और जो परिवर्तन होगा वो बहुत बढ़िया तरीके से आपको लाभ भी दे सकता है। तो आप इन सब चीज़ों को समझते हुए काम करें। हमारे आश्रम में नित्य यज्ञ होता है और रविवार को उस यज्ञ में आप भाग ले सकते हैं। वहाँ आप शनि के मंत्रों का और शनि के स्तोत्र का यज्ञ भी कराते हैं। तो आप उस यज्ञ में रविवार को सुबह आठ बजे से लेकर करीब दस बजे तक ये कार्यक्रम चलता है, उस सम्मिलित हो। आपका कोई शुल्क की आवश्यकता नहीं है, आप कोई भी आ सकता है उस यज्ञ में भाग लेने के लिए और माँ भगवती का सानिध्य ले सकता है। धन्यवाद।